ब्रह्माजी के दुर्गा कवच में वर्णित नौ दुर्गा नौ विशिष्ट आउशधियों में विराजमान हैं। ये नौ दुर्गा वास्तों में दिव्य गुणों वाली नौ आउशधियां हैं। ये वशधियां प्राणियों के समस्थ रोगों को हरने वाली और रोगों से बचाय रखने के लिए कवच का काम करने वाली हैं। नो दुर्गा के नो रूपों को आउशदियों के प्रतीक के तोर पर भी जाना जाता है मारकंडिये चिकित्सा पध्धती और दुर्गा कवच में इसका उलेख है नो आउशद स्वरूपों को सरुप्रथम मारकंडिय चिकित्सा पधत के रूप में दर्शा है गया और चिकित्सा प्रणाली के इस रहस्य को ब्रमभा जी द्वारा उपदेश में दुर्गा कवच कहा गया इसलिए प्रतेक देवी आयरवेद की भाषा में मनुष्य की प्रतेक बीमारी को ठीक करने के साथ ही रक्त का संचालन, उचित और साफ करने का काम करती हैं आयरवेद में इन आउशदियों को समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली कहा जाता है जिस समंधित बीमारी से व्यक्ति पेडित हो उसे इन नो दुर्गा में उनी देवीओ की विशेश पूजा करनी चाहिए संपूर्ण विश्रु ही देवीओ के स्वरूप हैं आउशदियों से लेकर प्रिकति के भी देवीओ के स्वरूप माने जासकते हैं जिन लोगों को जो बीमारियां हैं वो उसी हिसाब से पूजा अनुष्ठान करेंगे तो सम्मंधित रोगों में भी नौरात्र शुब फल देने वाले साबित होंगे। देवी के इन स्वरूपों को हम स्वास्त की संजीवनी देने वाला मान सकते हैं। सेश्टम सरूप का त्याइनी यानि मोईया नवदुर्गा का छठा रूप का त्याइनी है। इसे आयरुवेद में कई नामों से जाना जाता है। जैसे अंबा, अंबालिका, अंभिका, इसके अलावा इसे मोईया अर्थात माचिका भी कहते हैं। ये कफ, पित, अधिक विकार, एवं कंट के रोग का नाश करती है। इससे पीडित रोगी को इसका सेवन और मा का त्याइनी की आराधना करनी चाहिए। अगली कड़ी में हम बात करेंगे देवी मा के सात्मे स्वरूप मा काल रात्र की। और बताएंगे आपको मा काल रात्र की और शदिया महत्तु के बारे में। यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो आपसे अन्रोध है कि अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें। धन्यवाद। देवी मा की कृपा आप पर सदयों बनी रहे। जै मादूर के।